एक राज्य में एक बहुत ही ज्ञानी साधु आए। उनकी ख्याति दूर दूर तक पहुँचने लगी। उनके शब्द लोगों पर जादू कर देते। धीरे धीरे उनकी ख्याति वहाँ के राजा तक पहुँच गई। राजा ने अपने सैनिक भेजे कि साधु को मेरे पास लेकर आओ, मैं भी उनसे बात करूँगा, उनकी बातें सुनूँगा। सैनिक साधु पर पहुँचे, उनसे चलने का आग्रह किया, पर साधु ने मना कर दिया। उन्होंने कहा, राजा साहब को आना है, मुझसे बात करनी है, मेरी बातें सुननी है तो मेरे पास खुद आए, मैं उनके पास नहीं जाऊँगा। जब यह बात राजा तक पहुँची, वो गुस्से में आग बबूला हो गया कि राजा की इतनी बेइज्जती, एक साधु की इतनी हिम्मत। उसने तुरंत सैनिकों को आदेश दिया कि उस साधु को पकड़कर मेरे दरबार में लेकर आओ। सैनिक ज़बरदस्ती साधु को ले आए। राजा ने आओ देखा ना ताओ, सीधा आदेश दिया कि साधु को दस चाबुक मारे जाए। और एक चाबुक की मार भी बहुत बुरी होती है, बड़े बड़े निशान छोड़ जाती है, बहुत दर्द देती है। साधु वहीं खड़े रहे और मुस्कुराते रहे, जैसे कोई फ़र्क ही ना पड़ा हो। राजा अचंभे में आ गया। उसने साधु से पूछा, क्या आपको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा? क्या आपको डर नहीं लग रहा? चोट से भयभीत नहीं हो रहे? साधु मुस्कुराए और बोले, जो है सो है, जो होना है सो होना है। चाहे मेरी ज़िम्मेदारी हो ना हो, चाहे भाग्य ने मुझ पर यह परिस्थिति थोप दी हो, पर यह मेरी है। जीवन इसके साथ ही चलेगा, इससे अलग तो नहीं चलेगा। तो मैं भयभीत क्यों हूँ? जब जीना ही है, इससे पाला पड़ना ही है, तो डर किस बात का? जैसे दुनिया की सभी अच्छी चीज़ें जो मुझे मिली है मेरी है, ये चाबुक की मार भी मेरी है। इस बात पर राजा को और गुस्सा आ गया। उसने तुरंत सैनिकों को कहा कि इस साधु को भूखे शेर के पास ले जाओ। इस बार तो साधु का भयभीत होना तय था, पर साधु ने कुछ नहीं करा। शांति से सिर्फ़ ऊपर देखा, भगवान से चार शब्द कहे और खड़े मुस्कुराने लगे। ये चमत्कार देख के राजा का गुस्सा एकदम शांत हो गया। उसे अपने कृत्य पर ग्लानि आने लगी कि ये साधु तो वाकई में कोई महापुरुष है। उसने फिर से साधु से पूछा, अब की बार बोला, साधु महाराज आप भयभीत नहीं हुए, विचलित नहीं हुए? साधु फिर से बोले, जो है सो है, जो होना है सो होना है। चाहे मेरी कोई ज़िम्मेदारी थी या नहीं थी, जो हो गया वो मेरा ही तो है, मुझे उसके साथ ही तो जीना है। अगर मेरी मृत्यु का आदेश आ ही गया है तो जितना समय शेष है उसका तो सदुपयोग कर लूँ, अपने उसूलों के साथ खड़ा रहूँ, जीवन का सम्मान करूँ, और हो सकता है मरने से पहले दो चार सैनिकों में अपना ज्ञान दे दूँ। चाहे चंद क्षण ही क्यों ना बचे हों, वो भी तो जीवन है, उसका भी तो सम्मान आवश्यक है। राजा ने तुरंत साधु को मुक्त करने के आदेश दिए और साधु से माफ़ी मांगी। साधु फिर से मुस्कुराए और बोले, हे राजा, मेरे में अहम नहीं है कि मैं आपके पास नहीं आना चाह रहा था, आपको बुलाना चाह रहा था। मैंने ऐसा सिर्फ़ इसलिए करा कि गुरु को हमेशा ऊँचा स्थान देना चाहिए, तभी उसका ज्ञान किसी भी शिष्य को मिल पाएगा, उसको समझ आ पाएगा, अपने अंदर उतार पाएगा।
मैं आपके पास चलकर आता तो आपका अहम बड़ा रहता, मेरा ज्ञान आप तक नहीं पहुंच पाता। आप मेरे पास आते तो मेरा ज्ञान साक्षात आप तक पहुंचता। मेरी यही मंशा थी। यह कहकर साधु वहां से चले गए। जो है सो है, व्हाट इज इट इज. दोस्तों, ये बात अगर आपने अपने मन में अपना ली, ढाल ली, चाहे आज आप कितना ही परेशान हो, टूट गए हो, कोई रास्ता नजर ना आ रहा हो, बहुत बुरा हो गया, अपेक्षाएं फेल हो गई हो, खत्म हो गई हो, ये बात आपको दोबारा उठाकर खड़ा कर देगी। इस बात को अपने दिमाग पर बार बार बोलकर छाप लो, जो है सो है, वो मेरा है, अब वो मेरे जीवन का हिस्सा है, चाहे सही हुआ चाहे गलत हुआ चाहे बहुत गलत हुआ, मेरे जीवन का हिस्सा है, मुझे उसी के साथ जीना है, मेरी कहानी उसी के साथ आगे बढ़ेगी। मैं उसको खुद से अलग नहीं कर सकता तो मैं उसको दिल से अपना लेता हूं। जो है सो है, जो होना है वो होना ही है, वही इस दुनिया का सच है और उसी के साथ मुझे जीना है। अपना आत्मसम्मान कायम रखना है, जीवन को कायम रखना है, अपने उसूलों को कायम रखना है, अपनी जिम्मेदारी उठानी है उसी के साथ, चाहे कितना ही बुरा हो गया, टूट कर, बिखर कर, खाली बैठ कर, घबराहट में जीवन को कुर्बान कर कर मैं सिर्फ अपने शरीर और मन का विनाश कर रहा हूं। जैसे कई लोग अपने शरीर को काटने लग जाते हैं, हम अपनी मन को काट रहे हैं, बुद्धि को काट रहे हैं, समझ को काट रहे हैं, क्योंकि उसका क्या अंजाम होना है। पहले ही बहुत बुरा हो गया, गलत हो गया, मैं और खुद का विनाश कर लूं, कर ही रहे हैं। जो चीज पलट ही नहीं सकती, जो वक्त पलट नहीं सकता, उसका कैसा गम, उससे क्यों चिपके रहना? कौन संजोएगा इस जीवन को? बाकी जीवन का ख्याल कौन रखेगा? आज जो ऊर्जा मिली है, जो जीवन मिला है, जो सूरज की रोशनी देख पा रहे हो, जी पा रहे हो, उस जीवन रूपी बीज को कौन संजोएगा दोस्तों, अगर आप ही हार मान लोगे। अपना लो जो भी हुआ है, दिल से अपना लो, वही सत्य है, उस सत्य के साथ आगे बढ़ना है, चलते जाना है, रुकना नहीं है। मैं अपने हाथ को थामे रखूंगा, आज से यही मेरा जीवन है, यही मेरा सच है। खुद को दलदल में नहीं धंसने दूंगा, फंसने नहीं दूंगा, रुकने नहीं दूंगा। मेरा खुद से वादा है, संभालूंगा मैं खुद को, संभाल ही लूंगा। आज से जीवन मेरे लिए एक मैदान है, चाहे इसमें कितनी ही मिट्टी क्यों ना हो, मैं कितना ही चोटिल क्यों ना हो, मैं इस पे खेलूंगा। जब तक जीवन शेष है खेलता ही रहूंगा। इस बात को अपने मन में अपना लो दोस्तों। बहुत साधारण सी बात लगेगी, लेकिन यह आपके मन को हील कर देगी, पुनः ताकत दे देगी। कितना ही टूट गए हो, जो है सो है, अब वो मेरा है। Thank you and all the best.